क्या दोस्तों आप लोग भी यही सोचते हैं कि अगर एक अच्छा माइक नहीं है तो आप लोग एक प्रोफेशनल वॉइस ओवर नहीं दे सकते? तो आज की इस वीडियो में आप लोगों को बताऊंगा कि विदाउट इस माइक के आप लोग जस्ट अपने मोबाइल से किस तरह एक अच्छी रिकॉर्डिंग कर सकते हैं, एक प्रोफेशनल वॉइस ओवर दे सकते हैं। अगर दोस्तों आप लोगों ने स्टार्ट किया है कोई यूट्यूब चैनल या किसी भी पर्पज के लिए आप लोग एक प्रोफेशनल वॉइस ओवर देना चाहते हैं तो आज की इस वीडियो में बताऊंगा किस तरह आप जस्ट अपने मोबाइल को यूज करके ये काम कर सकते हैं। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, अगर आप लोग न्यू हो मेरे इस चैनल पर, अभी तक आपने मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे आपको एक रेड कलर का बटन देखने को मिल जाएगा, उसको दबा के सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल को दबा के ऑल पे क्लिक कर लो। इसका फायदा ये होगा जब भी लेटेस्ट वीडियो आएगी इस चैनल पर उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाएगा, आप उस वीडियो को जल्द से जल्द देख पाओगे, क्योंकि हम इस चैनल पर ऐसी मजेदार वीडियो लाते रहते हैं। तो without wasting of time video को शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर आप लोग भी इस माइक के अलावा अपने मोबाइल पे रिकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो उसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है, आप लोगों ने एक एप्लीकेशन को अपने मोबाइल में इंस्टॉल कर लेना है। इस एप्लीकेशन का नाम है इको। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आपने इसको ओपन करना है। ओपन करने के बाद दोस्तों आप लोगों ने इसकी कुछ सेटिंग करनी है। सेटिंग को ध्यान से समझना, मैं ए टू जी सेटिंग आपको बताऊंगा। आप लोगों ने उसके बाद थ्री डॉट में जाना है। थ्री डॉट में जाने के बाद सेटिंग में चले जाना है। सेटिंग में जाने के बाद दोस्तों आप लोगों को पहला ऑप्शन देखने को मिलता है रिकॉर्ड बटन का, कि आप लोग रिकॉर्डिंग किस तरह स्टार्ट करना चाहते हैं, किस तरह करना चाहते हैं। तो आप लोगों ने टैप टू रिकॉर्ड पे क्लिक कर देना है। टैप टू रिकॉर्ड को इधर से सिलेक्ट कर लेना है ताकि दोस्तों आप एक दफा टैप करें रिकॉर्डिंग होती है। उसके बाद आपने बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों आप लोगों ने इधर से इको इफेक्ट को ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद इको वॉल्यूम में जाना है। इको वॉल्यूम में जाने के बाद दोस्तों आप लोग जो भी परसेंटेज को इधर सेलेक्ट करना चाहते हैं वो अपने हिसाब से करना है। अब आप लोगों ने अपने हिसाब से किस तरह सेलेक्ट करना है, फॉर एग्जाम्पल दोस्तों एक बंदा है वो किसी ऐसी जगह रिकॉर्ड कर रहा है, किसी ऐसे रूम में रिकॉर्ड कर रहा है जहां बहुत ज्यादा सामान पड़ा है, कुछ उसके गद्दे वगैरह पड़े हैं, गद्दे मतलब दोस्तों उसका कोई ऐसा कॉटन वगैरह का सामान पड़ा है, तो उधर दोस्तों इको का कोई और हिसाब होगा। लेकिन अगर आप एक ऐसे रूम में रिकॉर्ड कर रहे हैं जो रूम बिल्कुल खाली है, उसमें कोई चीज नहीं है, आप लोग उसमें रिकॉर्ड कर रहे हैं, तो उस रूम में दोस्तों इको इफेक्ट कोई और होगा। तो आप लोगों ने दोस्तों एडजस्ट कर लेना है अपने हिसाब से। उसके बाद दोस्तों आपने बैक आ जाना है। बैक आने के बाद दोस्तों आपने इको डिले में जाना है और इधर भी दोस्तों आपने अपने हिसाब से सेटिंग कर लेनी है। मैं दोस्तों पॉइंट टू पे रखता हूं, आप लोगों ने अपने हिसाब से रख लेना है। उसके बाद दोस्तों आपने बैक आना है। बैक आने के बाद दोस्तों अब आप वॉइस ओवर अगर रिकॉर्ड करना चाहते हैं, आप लोगों ने इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद दोस्तों आपकी रिकॉर्डिंग स्टार्ट हो जाएगी।
जैसे ये बटन रेड हो गया मतलब आपकी रिकॉर्डिंग हो रही है। तो आप लोगों ने जो भी रिकॉर्ड करना है रिकॉर्ड कर लें। रिकॉर्ड करने के बाद दोस्तों आप लोगों ने दोबारा से इस पर क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद दोस्तों तो ये रिकॉर्डिंग पास हो जाएगी। उसके बाद दोस्तों अब अगर आप इसको सेव करना चाहते हैं रिकॉर्डिंग को, तो आपको स्टार का इधर बटन देखने को मिल जाएगा। आपने स्टार पे क्लिक करना है तो देख सकते हैं इधर लिखा आ गया कि ये रिकॉर्डिंग सेव हो गई है। अगर आप इस पर क्लिक नहीं करते तो वो रिकॉर्डिंग आपके मोबाइल में सेव नहीं होगी। उसके बाद दोस्तों आपने थ्री डॉट में जाना है, रिकॉर्डिंग में जाना है, तो ये देख सकते हैं ये रिकॉर्डिंग मैंने अभी की है, ये इधर सेव हो गई है। अब दोस्तों इसको आपने अपने फाइल मैनेजर में, अपनी एक्सटर्नल स्टोरेज में किस तरह इसको सेव करना है, उसके लिए सिंपल दोस्तों आपने इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको सेव का बटन देखने को मिल जाएगा। आपने सिंपल सेव के बटन पे क्लिक करके इसको अलाउ कर देना है और ओके इधर कर देना है। जैसे ही दोस्तों आप ओके करेंगे तो ये फाइल दोस्तों आपके फाइल मैनेजर में सेव हो गया है। अब दोस्तों आप लोग इसको किसी भी एडिटर में डाल के यूज कर सकते हैं। अब दोस्तों आप लोग अगर इसको सुनेंगे ना तो ये एकदम प्रोफेशनल वॉइस लगेगी। आप लोगों को दोस्तों बिल्कुल भी यकीन नहीं आएगा कि ये मैंने अपने मोबाइल से ही रिकॉर्ड किया। अगर कोई और भी सुनेगा वो यही समझेगा कि आप लोगों ने कोई अच्छे वाला माइक यूज किया हुआ है। तो ये थी दोस्तों एक ऐप जिसका आप लोग यूज करके अपनी वॉइस ओवर प्रोफेशनल वे में कर सकते हैं। उम्मीद करता हूं दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो पसंद आई, वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल को दबा के जाना। मैं मिलूंगा आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज।